Hi everyone, welcome to educaptain. तो बच्चों आज हम बात करने वाले हैं अप्लाइड मैथमेटिक्स के अंदर मैं, मैं आपको मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट जो करवा रहा हूं उसके नेक्स्ट लेक्चर के बारे में। अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं भाई, मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट के हमने जो लेक्चर स्टार्ट करे हैं उसमें सबसे पहले matrix and type of matrix and equality of a matrix मैं कवर अप करवा चुका हूं। आप जाके लास्ट वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। आज हम बात करने वाले हैं ऑपरेशन ऑफ अ मैट्रिसेस की। अब इस ऑपरेशन ऑफ अ मैट्रिसेस में हम क्या-क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हम एडिशन सीखेंगे, फिर हम सब्ट्रैक्शन सीखेंगे कि मैट्रिक्स की एडिशन और सब्ट्रैक्शन कैसे होती है। उसके बाद आज ही हम कवर अप करेंगे मल्टीप्लिकेशन। लेकिन एक बात ध्यान से सुनिएगा, मल्टीप्लिकेशन को दो पार्ट्स में हमें पढ़ना होता है। पहला पार्ट जिसमें आप एक स्केलर मल्टीप्लिकेशन की बात करते हो और दूसरा पार्ट जिसके अंदर आप टू मैट्रिक्स की मल्टीप्लिकेशन की बात करते हो। ये जो टू मैट्रिक्स की मल्टीप्लिकेशन है ये अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसकी बात हम सेपरेट वीडियो में करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के करते हैं शुरू। तो भाई सबसे पहले अगर मैं आपसे बात करूं तो मैट्रिक्स के अंदर अगर हम एडिशन करना चाहते हैं तो उसकी प्रॉपर्टी है, बट उससे पहले कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं उन्हें सीखते हैं और आगे बढ़ते हैं। देखो भाई एडिशन, अब ये एडिशन कैसे वर्क करती है वो आपको समझना पड़ेगा। अब मैंने आपको कहा कि भाई ये मैट्रिक्स है कि भाई one two three four five six और एक और मैट्रिक्स है वन और टू, क्या ये ऐड हो सकती है? नहीं भाई, हर एक मैट्रिक्स ऐड नहीं होती। क्यों नहीं होती? इसके लिए कुछ प्रॉपर्टी हैं जो हमें पता होनी चाहिए। सबसे पहली प्रॉपर्टी ये होती है कि अगर मैट्रिक्स को ऐड होना है तो उनके ऑर्डर का सेम होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यही सेम बात हम सब्ट्रैक्शन में सीखेंगे जब हम इसको आगे लेकर चलने वाले हैं, ठीक है भाई। दूसरी बड़ी बात कि जब आप ऐड करते हो तो ऐड करना कैसे है, तो आपको याद रहना चाहिए भाई कि कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को आप ऐड करोगे। किसको ऐड करोगे? कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को। सर एग्जांपल से बता दो भाई, बेफिक्र रहो, आराम से तसल्ली मान के बैठो, सब समझ में आएगा। अब हमने एक मैट्रिक्स लिखी ए, जिस one two three zero minus one और फोर, ठीक है। इसके ऑर्डर है टू इंटू थ्री, यानी दो रो तीन कॉलम। वहीं एक और मैट्रिक्स है बी, जिसको हमने बोल दिया five four one three zero और थ्री। अब मैंने कहा आपको कि इन दोनों मैट्रिक्स के ऑर्डर को देखो तो बिल्कुल सेम है, दोनों में दो रो और तीन कॉलम है। वहीं अगर मैं इनको ऐड करने की बात करता हूं तो भाई ऐड कैसे कर सकते हैं? ऐड करने का फंडा बिल्कुल सिंपल है, दोनों मैट्रिक्स को लिखो, बीच में ऐड का साइन लगाओ और फिर इनको ऐसे ऐड कर दो। अब सर ऐड करना कैसे है वो समझा दो भाई, देखते जाओ सब चीज़ें समझ में आ जाएंगी। Five four one three zero three. तो भाई अगर आप यहाँ नोटिस करोगे ये जो पहली वैल्यू है और यहाँ पे ये पहली वैल्यू है, बेसिकली कॉरस्पॉन्डिंग का मतलब क्या होता है कि अगर आपने पहली मैट्रिक्स से ए वन वन को उठाया है तो दूसरी मैट्रिक्स से भी आप ए वन वन को ही उठाओगे। इसका मतलब पहली रो पहला कॉलम इस एलिमेंट को, तो यहाँ से अगर वन उठा तो यहाँ से फाइव आएगा, तो अपना आंसर सिक्स बन जाएगा। बिल्कुल इसी प्रकार से अगर मैं कोई और एलिमेंट उठाऊं, जैसे यहाँ से तीन, तो यहाँ से वन आएगा क्योंकि ये फर्स्ट रो का सेकंड कॉलम है और ये भी फर्स्ट रो का सेकंड कॉलम है। तो इसी प्रकार से आप तीन को वन के साथ ऐड कर दो, फिर माइनस वन को ज़ीरो के साथ ऐड कर दो और फिर इस टू को इस फोर के साथ ऐड कर दो तो ये सिक्स आ जाएगा और फिर इस ज़ीरो को थ्री के साथ ऐड कर दो तो ये थ्री आ जाएगा। एंड लास्ट इस फोर को आप इस थ्री के साथ ऐड करोगे तो ये सेवन आएगा। तो आपकी एडिशन कुछ ऐसी हो जाएगी और जो एडिशन का रिजल्ट आएगा वो भी सेम ऑर्डर की मैट्रिक्स का ही आएगा। I hope आपको मैट्रिक्स की एडिशन समझ में आई होगी। एक एग्जाम्पल से और समझते हैं, फिर इसकी प्रॉपर्टीज़ की तरफ हम चलने वाले हैं, ठीक है। तो ज़रा ध्यान से देखिएगा भाई, एक ही अगर मैं आपसे बात करूं तो अब मैंने लिख दिया फाइव वन और एक मैंने लिख दिया यहाँ पे टू और थ्री, ठीक है। तो इसके बाद हम ए प्लस बी कैसे फाइंड कर सकते हैं, तो सिंपली भाई five minus one plus two और थ्री, तो एडिशन वैसी होगी, ऑर्डर सेम रहने वाले हैं। फाइव में टू प्लस हो जाएगा, माइनस वन में थ्री प्लस हो जाएगा। तो अगर आप देखोगे तो ये सेवन और ये टू आ जाएगा। इस प्रकार से अपने आंसर्स बनते हैं। मेरे हिसाब से एडिशन में कोई दिक्कत नहीं है, बस कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को क्या करते हुए चलना है, ऐड करते हुए चलना है। अब देखो भाई इसकी प्रॉपर्टी को समझो, कई बार एमसीक्यू एग्जाम्स के अंदर इन चीज़ों को पूछ लिया जाता है। जैसे कि अगर मैं आपसे कहूँ एडिशन करनी कैसे है, वो मैंने आपको समझा दिया कि ये तभी पॉसिबल होती हैं जब इनके ऑर्डर सेम होते हैं, ठीक है, और जो रिजल्ट होता है वो कुछ इस प्रकार से आपको शो होता है, जो मैंने अभी आपको पीछे बताया कि अगर ए के ऑर्डर एम इंटू एन है तो बी के भी एम इंटू एन होने चाहिए, तो सी का जो आंसर है वो भी एम इंटू एन में ही आएगा। सेकंड प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई मैट्रिक्स की जो एडिशन होती है वो कम्यूटेटिव होती है। कुछ बच्चों का कहना होता है सर एडिशन के साथ ही सब्ट्रैक्शन को कवर कर दो, उसको ना करने की वजह यही होती है क्योंकि कुछ प्रॉपर्टी हैं जो एडिशन को बिल्कुल अलग करती है सब्ट्रैक्शन से। तो मैं आपको बता दूं भाई कि हम्म, ये रहा आपकी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या होती है कि भाई अगर आप a plus B लिखो मैट्रिक्स के अंदर या b plus ए लिखो, सेम बात होती है। सिमिलरली ये एसोसिएटिव भी होती हैं क्योंकि आप a plus B plus C करो इस तरीके से, और अगर आप इसी को इस प्रकार से लिख दो कि बी और सी को पहले जमा करने के बाद ए से जमा करो या ऐड करो, वहीं अगर आप ए और बी को पहले ऐड कर लो और फिर सी से ऐड करो, दोनों सिचुएशंस में आंसर सेम आता है। इसीलिए मैट्रिक्स की जो एडिशन होती है वो कम्यूटेटिव भी होती है और वो एसोसिएटिव भी होती है, ठीक है भाई। उसके बाद फोर्थ आइडेंटिटी क्या कहती है, zero matrix is a additive identity. इसका क्या मतलब है मैं आपको बताता हूँ भाई। देखो मैट्रिक्स ए के अंदर अगर आप कोई जीरो मैट्रिक्स को ऐड करते हो या जीरो मैट्रिक्स के अंदर आप ए मैट्रिक्स को ऐड करते हो तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सेम ए ही मैट्रिक्स आती है, यानी अपने आप में ऐड होने के बाद ए मैट्रिक्स बनती है, ठीक है भाई, ओके। अब कुछ बच्चे बोलते हैं सर हमें तो पता ही है ना जीरो से जमा करने में जीरो ही आता है। भाई ये मैट्रिसेस चल रही हैं, यहाँ पे चीज़ें बिल्कुल अलग हो जाती हैं, कई बार मल्टीप्लीकेशन बिल्कुल ऐसी अलग हो जाएगी जो आपको लगेगा नहीं, मैट्रिक्स का स्क्वायर बिल्कुल अलग हो जाएगा, वो आगे वीडियो में हम बात करेंगे, ठीक है। चलिए फिफ्थ पॉइंट की बात करें, negative of a matrix is additive inverse. Additive inverse क्या होता है कि जैसे मैंने बोला दो, तो दो के अंदर एक ऐसा कोई नंबर ऐड करो जिससे कि वो जीरो बन जाए, तो आप माइनस दो बोलते हो। तो वैसे ही मैट्रिक्स के अंदर अगर आप एडिटिव इनवर्स की बात करो तो वो किसे कहा जाता है, जब किसी मैट्रिक्स में उसी का ये नेगेटिव ऐड आप कर दो तो वो जीरो मैट्रिक्स के बराबर आती है। अब ये नेगेटिव कैसे फाइंड आउट होता है इसको अभी आगे वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। तो I hope ये चीज़ें समझ में आई होंगी, क्वेश्चन आपको समझ में आया। अब सब्ट्रैक्शन शुरू करने से पहले बता दूं, जो भी ये वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूँ, जो भी आप ये देख रहे हो, इसकी प्रैक्टिस शीट यानी क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए इन्हीं के साथ अटैच करके मैं ऐप पे अपलोड कर देता हूँ, या आपको इस नोट्स की पीडीएफ चाहिए ये भी आप जाकर हमारी ऐप पर ले सकते हो। ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि टाइम टेबल, तो भाई मैं आपको मैथ्स पढ़ाने ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे आता हूँ। बाकी सब सर का टाइम टेबल ये रहा, अकाउंट, इकोनॉमिक्स, बिजनेस और इंग्लिश, जो भी आपका टाइम टेबल है आप इसे देख सकते हो, फॉलो कर सकते हो, अपने स्टडी टेबल पे लगा सकते हो कि educaptain के साथ आना है और इतना सारा पढ़कर जाना है, सिंपल सी बात है। तो अगर हम बात करें अब सब्ट्रैक्शन कैसे करी जाती है, तो भाई जैसे एडिशन होती है सेम वैसे ही सब्ट्रैक्शन भी वर्क करती है। इसका मतलब इसके भी ऑर्डर सेम होते हैं, बिल्कुल, और इसके बाद जो माइनस होगा वो भी कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट ही होगा, बिल्कुल सर, सिंपल सी बात है भाई। तो अगर इसको सॉल्व करें तो कैसे करेंगे, जैसे मैंने लिखा ए, यहाँ मैंने five minus one four three लिखा, यहाँ मैंने लिखा बी और यहाँ मैंने लिख दिया थ्री माइनस वन फोर और टू। अब मैं चाहता हूँ ये दोनों मैट्रिक्स माइनस हो जाए, तो पहली बात ये क्या है, माइनस हो सकती हैं, बिल्कुल, क्योंकि दोनों के ऑर्डर सेम है टू इंटू टू, ठीक है, ओके। अब अगर आप देखोगे तो ए माइनस बी मैं कैसे करूँगा, बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे अभी, अब आगे वेट करो, टेंशन मत लो, बस प्रॉपर्टी सीखते चलो। पाँच चार माइनस एक तीन, फिर बीच में माइनस का साइन, फिर तीन माइनस एक चार और दो, ठीक है। अब इनको माइनस कैसे करना है वो आपको समझना है, ध्यान से देखिएगा। जैसे आप एडिशन कर रहे थे तो आपने इनको इनके साथ ऐड करा था, इनको इनके साथ और इसको और इसको। क्या सर कर क्या रहे हो, ये कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट, ये भी पहली रो पहला कॉलम है, ये भी पहली रो पहला कॉलम है, तो आप फाइव माइनस थ्री करोगे, फिर फोर माइनस करोगे ये वाला, और फिर ये माइनस का वन है तो एक और माइनस आ जाएगा, वो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है। फिर यहाँ माइनस वन है और यहाँ भी माइनस आएगा और फिर ये फोर आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ से थ्री उठा लो, बीच में फिर माइनस उठा लो और यहाँ से टू आ गया, ठीक है भाई। तो वैल्यू क्या बन गई, फाइव में से थ्री गया two, four minus minus plus, तो ये आपका हो गया वन, तो फोर और फाइव बन गया आपका ये, और फिर माइनस माइनस फिर प्लस, निशान किसका आएगा, साइन किसका आएगा, माइनस का। थ्री में से टू गए, कितना बचा वन। तो इस प्रकार से सब्ट्रैक्शन इसके अंदर हो जाती है। देखो आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, सर इतना लिखना पड़ेगा क्या एग्जाम में, बिल्कुल भी नहीं, ये आपकी इच्छा है कि आप कैसे करना चाहते हो। पाँच में से तीन गए, आप डायरेक्ट दो लिख सकते हो। फोर माइनस माइनस प्लस होता है, आपको पता होना चाहिए, फाइव हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको आप कर सकते हो। I hope subtraction भी आपको समझ में आ गई होगी। अब इसी प्रकार से एक छोटा सा क्वेश्चन और लिखते हैं कि भाई A three four one two, बी हमने लिख दिया वन फोर थ्री सिक्स, ठीक है। ये बिल्कुल बेसिक समझा रहा हूँ, इसलिए मैं भी आपको आगे क्वेश्चन करवाऊंगा इसके। अब ए माइनस बी अगर मुझे करना है तो थ्री में से देखो वन माइनस होगा, फोर में से फोर माइनस होगा, वन में से थ्री माइनस होगा, इस वन में से ये वाला थ्री, और टू में से सिक्स माइनस होगा, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो थ्री में से वन गया टू हो गया, वन में से थ्री गया माइनस का टू हो गया, फोर में से फोर गया ज़ीरो हो गया, टू में से सिक्स गया माइनस का फोर हो गया। इस तरीके से अपनी वैल्यूज़ बनने वाली है माइनस की। I hope आपको अच्छे समझ में आ रही होंगी। और तसल्ली से बैठो क्योंकि अब आ गया सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक मल्टीप्लिकेशन। पर मल्टीप्लिकेशन मैंने अभी आपको बताया कि दो तरीके से करना है। एक स्केलर वैल्यू का, जो सिंगल एक वैल्यू होती है जिसे आप गिनती बोलते हो, जैसे पाँच छः सात, और एक होगा मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू मैट्रिसेस जो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो उससे पहले आपको स्केलर की मल्टीप्लिकेशन ज़रूर समझ में आनी चाहिए। अब इसको करने से पहले प्रॉपर्टीज़ हैं, इसको मैं मतलब प्रॉपर्टीज़ समझ में आती हैं, बट उससे पहले अगर आप छोटा सा एग्जांपल समझ लो ना तो चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। तो होता क्या है मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन के अंदर स्केलर वैल्यू का, जैसे आपने कोई स्केलर वैल्यू ली दो, ठीक है, और ये मैट्रिक्स है वन फोर माइनस वन और टू। तो स्केलर मल्टीप्लिकेशन होती कैसे है? अगर ये एक मैट्रिक्स है और ये दो है, यानी कोई स्केलर वैल्यू है, तो ये जो दो है ना, ये पूरी मैट्रिक्स में हर एलिमेंट में मल्टीप्लाई होगा, बस ये इसका मतलब होता है। तो मतलब सर ये टू वन जा टू हो जाएगा, बिल्कुल भाई, दो चौके आठ हो जाएगा, टू वन जा टू हो जाएगा और टू टू जा फोर हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है, दो एकम दो, दो चौका आठ, दो एकम दो, मतलब जो भी आपको पहाड़े आते हैं, टू के टेबल आते हैं, उसको आप अप्लाई इसके अंदर कर सकते हो, ठीक है भाई। तो ये हो गई मैट्रिक्स की मल्टीप्लिकेशन। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं। ये कह रहा है कि भाई ए एक मैट्रिक्स है, बी एक मैट्रिक्स है, ठीक है, दोनों के ऑर्डर दे रखे हैं, ओके। अब ये कह रहा है कि भाई अगर मैं किसी मैट्रिक्स की एडिशन में, ध्यान से सुनना, किसी मैट्रिक्स की एडिशन में स्केलर वैल्यू को मल्टीप्लाई करूं तो वो चाहे तो दोनों से भी मल्टीप्लाई हो सकते हैं। कहने का मतलब कि अगर ए एक मैट्रिक्स है, बी एक मैट्रिक्स है, ठीक है, पहले मैट्रिक्स को ऐड कर लो फिर दो से मल्टीप्लाई करो, या आप दो को ए से मल्टीप्लाई कर लो और फिर दो को बी से मल्टीप्लाई कर लो और फिर उन्हें ऐड कर लो, तो दोनों केसों में आंसर सेम ही आएगा। ये बात हमें समझनी है, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पर ये कहूँ आपको कि अगर हमारे पास दो एलिमेंट है फाइव प्लस थ्री और एक मैट्रिक्स ए से मल्टीप्लाई करना है, तो ये कह रहा है कि भाई या तो आप फाइव प्लस थ्री करके इससे मल्टीप्लाई कर लो तो भी वही आंसर बनेगा, या फाइव को ए से कर लो, थ्री को ए से कर लो, फिर दोनों को ऐड कर लो, सेम थिंग। यही चीज़ आप माइनस में भी अप्लाई कर सकते हो सिंपली, ओके। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज इस तरीके से काम करती है, बट असली मज़ा तो अब आएगा जब मैं इसके क्वेश्चंस लिखूंगा, ठीक है भाई। चलिए देखते हैं भाई। अगर हम बात करें two bracket three minus one four और two three plus one zero minus one और फोर माइनस टू वन या फोर थ्री टू वन। अब इसे कैसे करना है देखो भाई, सबसे पहले स्केलर वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई कर लो। ये लो, मैं सारी मैट्रिसेस बना देता हूँ।
ध्यान से सीखिएगा भाई, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। देखो भाई, दो से जब मैं करूंगा तो टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स और टू वन जा टू। अब ये तो सिमिलर है, तो सेम ही रहेगा, इसमें कोई चेंज करना ही नहीं है। अब जब इस टू को आप मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि अगर आप माइनस का टू मल्टीप्लाई करते हो, ध्यान से सुनना, अगर आप माइनस का टू मल्टीप्लाई करते हो तो बाहर प्लस बन जाएगा, ओके। और लेकिन अगर आप सिर्फ और सिर्फ, ध्यान से सुनिएगा, अगर आप सिर्फ प्लस ये वाले टू को करते हो तो ये बाहर माइनस का ही साइन रहेगा, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो मैं सिर्फ टू को कर रहा हूँ तो दो चौके आठ, दो तिया छः, दो दूनी चार और दो एकम दो, कुछ इस प्रकार से वैल्यू बन जाएगी। अब प्लस माइनस कैसे करना है, चाहो तो तीनों को एक साथ कर लो, चाहो तो इंडिविजुअली एक एक करके भी आप कर सकते हो। सर कैसे, देखो सिक्स प्लस वन, मैं कलर चेंज करता हूँ ताकि चीज़ें समझ में आए। सिक्स प्लस वन कर लिया सेवन, माइनस का टू प्लस का जीरो माइनस का two, eight plus minus minus हो गया यहाँ पे तो ये सेवन आ गया, सिक्स प्लस फोर टेन हो गया, ठीक है, माइनस यहाँ पर क्या आ गया एट फोर सिक्स टू। अब इन्हें आपस में माइनस कर दो, सेवन माइनस एट तो ये क्या हो गया माइनस का वन हो गया, माइनस टू और ये माइनस का आपका ये सिक्स है तो ये कितना बनेगा, देखो ना भाई ये माइनस इसके साथ ट्रीट हो रहा है तो ये माइनस का एट हो गया। फिर सेवन में से इस माइनस के फोर को करो तो ये थ्री आ जाएगा, फिर इस टेन में से आप इस टू को माइनस करोगे तो एट आ जाएगा। तो इस प्रकार से अपना आंसर बन जाएगा। चाहो तो आप डायरेक्ट भी कर सकते थे, चाहो तो आप ऐसे भी कर सकते हो। और इसी प्रकार की चीज़ें और ज़्यादा बेहतर तरीके से सीखने के लिए, मतलब ये तो आप मेरे से कर रहे हो Boards की तैयारी, बट अब बच्चे एक्टिव हो चुके हैं अपने ड्रीम कॉलेज को चुनने के लिए और वो जाना चाहते हैं किसी ना किसी कॉलेज में, उसके लिए उनको जाना पड़ेगा एक एंट्रेंस एग्जाम से, जिससे which is called C U E T. और सिर्फ सी यू ई टी नहीं, और भी बतेरे एग्जाम होते हैं जिसके अंदर आप चीज़ों को तैयार कर कर कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। तो इन सभी प्रकार के एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी हमारे educaptain ऐप पे प्रीमियम कोर्स के रूप में करवाई जाती है, चाहे फिर वो सी यू ई टी हो, चाहे वो I P mat हो, चाहे वो क्राइस्ट हो, चाहे सेंट जेवियर मुंबई हो या नासी मुंजी हो, कोई भी एंट्रेंसेस। और हमारे प्रीमियम कोर्स में आने का बेनिफिट क्या है ये तो बता दूं भाई, लाइव एंड रिकॉर्डेड लेक्चर तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। जो आप टॉपिक पढ़ रहे हो उनको और ज़्यादा बेहतर तरीके से कि पिछले सालों में क्वेश्चन कैसे पूछे गए और क्या एमसीक्यू में अप्रोच रहनी चाहिए, कैसे बड़े-बड़े क्वेश्चनों को एक एक दो दो मिनट में आप कर सकते हो, ये चीज़ हमें पता होनी चाहिए। और दूसरा, आप लोगों को मॉक टेस्ट जो आपको इवेल्युएट करने में सबसे ज़्यादा हेल्प करेंगे वो मिलेंगे। और सिर्फ और सिर्फ ये नहीं कि आपको फाइनल मॉक दे दिया, नहीं, आपने मैट्रिसेस पढ़ा, इसका मॉक टेस्ट दो, आपको आइडिया लग जाएगा आपको मैट्रिसेस कितना समझ में आया। वहीं आपको हैंड रिटन फिजिकल बुक्स भी मिलेंगी और प्लस आपको डाउट सपोर्ट तो हमारे साथ मिलता ही मिलता है, जो कि आप अगर इंटरेस्टेड हो तो इस नंबर पर जाकर बात कर सकते हो। जो भी अभी हमारा प्रीमियम कोर्स लाइव होगा आपको चैनल पर उसकी अपडेट मिल जाएगी, इसलिए चैनल को कर दो सब्सक्राइब ताकि आपको चीज़ें मिलने लगे अपडेट। अब उसके बाद बात आती है कि हमारे कोर्स को लेना में ऐसा क्या खास है कि जो हमें बाकी लोगों से अलग बनाता है। तो मैं आपको बता दूं, आप यूट्यूब खंगाल के बैठ जाओ, आपको कोई ऐसा इंस्टीट्यूट नहीं मिलेगा जो कि मनी बैक गारंटी देता है। पाँच दिन आप कोर्स को पढ़ो, अच्छे से समझो, और अगर आपको चीज़ें नहीं पसंद आती है तो मनी बैक गारंटी की वैल्यू हम देते हैं कि हाँ भाई लो अपना पैसा वापस लो। ऐसा इसलिए है क्योंकि हमें पता है कि हमारे कोर्स से ही last year all India rank C U T one आई थी, जो कि अपने आप में एक बड़ी अचीवमेंट है। इंदौर के अंदर तेरह, चौबीस और सैंतीस रैंक भी हमारे ही कॉलेज से आई थी, हमारे ही educaptain चैनल से आई थी। प्लस सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो बच्चों का सपना होता है S R C C plus Shaheed Sukhdev college of business study, उसके अंदर भी तीस से ज़्यादा बच्चे अभी educaptain के वहाँ जाके बैठे हुए हैं और हम लोग जाते हैं वहाँ मिलने तो बच्चे हमसे मिलते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि उनमें आप भी एक होने वाले हो। तो अपने सपनों को साकार करने के लिए जाइए, इस नंबर पर बात करिए। तो बच्चों सीधी सी बात है, अगर एंट्रेंसेस की तैयारी करनी है तो थोड़ा सा, बिल्कुल बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं, बहुत नॉर्मल अमाउंट है, आप जाकर चेक कर सकते हो, चैनल पे आपको सारी अपडेट्स मिल जाएंगे। चलिए भाई, और फिर भी कोई डाउट रह जाए तो इस नंबर पे आप बात कर सकते हो। अब चलते हैं सीधा क्वेश्चंस की तरफ, अपने वापस बोर्ड की तैयारी पे, मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट के इस क्वेश्चन पे। तो देखो भाई, यहाँ पे सारी स्केलर वैल्यू वगैरह वाले क्वेश्चन है, तीनों पार्ट में नहीं कराने वाला, मैं एक पार्ट कराऊंगा इसका जो बिल्कुल ही अलग है, थर्ड वाला, फिर बाकी आप इसे ट्राई करेंगे। ठीक है भाई, चलिए। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो क्वेश्चन है थ्री बी माइनस का ए प्लस का टू सी। तो क्वेश्चन सिंपली दिखाई दे रहा है, थ्री, पहले बी लिखो तो बी ये रहा seven seven two minus eleven zero two three minus one और फोर, फिर माइनस में आपका ए आ जाएगा which is three minus one और सिक्स, फोर ट्वेल्व और वन, ज़ीरो थ्री और टू। ठीक है, जगह थोड़ी कम है कोई बात नहीं। फिर प्लस में हमें टू सी लिखना है, नीचे लिख लेते हैं। प्लस में टू सी की वैल्यू कितनी है भाई, इलेवन टू वन और टू ज़ीरो नाइन और माइनस का थ्री वन और वन। ठीक है, अब अगर आप देखोगे ध्यान से तो यहाँ पे ये वैल्यू आ रही है थ्री से मल्टीप्लाई करने पे, तीन सत्ते इक्कीस और फिर ये इक्कीस और फिर ये तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, तीन चौके बारह और फिर ये ज़ीरो हो जाएगा, माइनस का थ्री हो जाएगा, ग्यारह तिया तैंतीस, एक सेकेंड हाँ, और इसके बाद थ्री थ्री जा नाइन, ओके, फिर माइनस आ गया अपना three minus one six, four twelve one, zero three two, इनमें कोई चेंज नहीं आएगा। बट नेक्स्ट मैट्रिक्स है अपनी ग्यारह दूनी बाईस, दो दूनी चार, दो एकम दो, फिर फोर, फिर ज़ीरो, फिर एटीन, फिर माइनस का सिक्स, फिर टू और फिर टू। तो इस प्रकार से मैट्रिक्स बन जाती है। अब इन्हें आप डायरेक्ट करना चाहो डायरेक्ट कर सकते हो, इंडिविजुअली करना चाहो इंडिविजुअल आपके ऊपर है। ठीक है भाई, देखो अगर आप ये ट्वेंटी वन थ्री और इस ट्वेंटी टू को करते हो तो कितना आंसर बनेगा सर, ट्वेंटी वन माइनस का थ्री प्लस का ट्वेंटी टू, सिंपली माइनस कर दो आपका फोर्टी आ जाएगा। ठीक है भाई, इक्कीस में से तीन गए अट्ठारह और अठारह अपना ऐड होगा तो चालीस बनेगा। वहीं इक्कीस माइनस का चार प्लस का फोर, तो ये वैल्यू क्या बनेगी, ट्वेंटी वन ही बनेगी। फिर सिक्स माइनस का ज़ीरो और ये माइनस का सिक्स, ठीक है, तो वैल्यू ज़ीरो ही आ जाएगी, क्योंकि देखो ना six minus zero minus six, तो वैल्यू क्या बन रही है सर, बिल्कुल सिंपली ज़ीरो बन रही है। अब ये माइनस का I guess thirty three है, अब इसको सब फटाफट सॉल्व कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। माइनस का थर्टी थ्री, यहाँ से प्लस का वन, यहाँ से प्लस का फोर, तो ये माइनस का ट्वेंटी एट आ जाएगा। फिर यहाँ से ज़ीरो माइनस का ट्वेल्व और प्लस का ज़ीरो, तो माइनस का ट्वेल्व ही आएगा, ठीक है। लिखते चलेंगे, इसे कोई दिक्कत नहीं है। सिक्स माइनस का थ्री प्लस का टू, तो ये कितना हो गया, फाइव हो गया। एंड लास्ट में अपनी वैल्यूज आने लगेंगी नाइन माइनस सिक्स प्लस का टू, तो ये आपका हो जाएगा फाइव, और इसके बाद माइनस का थ्री और फिर माइनस का वन, और यहाँ पर आपकी वैल्यू बनेगी प्लस का एटीन, तो ये आ जाएगा आपका फोर्टीन। और लास्ट में अपनी जो लास्ट वैल्यू है वो क्या है, ट्वेल्व माइनस का टू, जो कि माइनस हो रहा है तो टेन हो गया, और टेन प्लस टू वापस ट्वेल्व हो गया। तो इस प्रकार से आप अपनी वैल्यू को सॉल्व कर सकते हो। तो कहने का सिंपल सा मतलब है, स्केलर के केस में ये वाली वैल्यू पहले पूरे में मल्टीप्लाई, ठीक है, फिर जो सिंपली मैंने आपको एडिशन और सब्ट्रैक्शन सिखाई है उसको एप्लीकेबल करो, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को करो सिंपली, ठीक है भाई, बहुत दिक्कत लेने वाली कोई बात ही नहीं है। ओके, चलिए अब इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे करते हैं। देखो क्वेश्चन में बोला हुआ है कि आपको मैट्रिक्स जेड बताना है अगर ये इक्वेशन है। तो भाई देखो two x plus y equal to five z है, है ना। तो देखो भाई टू एक्स, एक्स की वैल्यू है माइनस वन, एट, थ्री और फोर, ठीक है, और वाई की वैल्यू है माइनस का फाइव, माइनस का वन, वन और माइनस का टू, ठीक है, और फाइव जेड की वैल्यू है सर वो तो बतानी है, तो जेड को अभी ऐसे ही छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, ये लो जेड छोड़ दिया। अब इन्हें ऐड करते हैं भाई, ये आपका हो गया माइनस का टू, पहले बिल्कुल मल्टीप्लाई सिंपल तरीके से, दो अट्ठे सोलह हो गया, दो तिया छः और दो चौके आठ, ओके। फिर अपने करो भाई माइनस का फाइव, वन, माइनस वन और माइनस का टू, और यहाँ फाइव जी तो आ ही रहा है। अब देखते चलो भाई माइनस टू और माइनस फाइव, तो ये माइनस का सेवन हो गया, सिक्स प्लस वन ये भी सेवन हो गया, सिक्सटीन प्लस माइनस तो ये आपका फिफ्टीन हो गया। देखो मेरे को कोई दिक्कत नहीं भाई, आपको भी समझ में आ ही रहा होगा। एट प्लस और ये माइनस है तो ये आपका सिक्स हो गया। I hope ये वैल्यू बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रही होंगी। भाई देखो प्लस था, यहाँ माइनस है तो माइनस ही होगा, ये प्लस है प्लस हुआ, ये माइनस है माइनस हुआ, ये माइनस माइनस प्लस है तो माइनस माइनस प्लस हो गया। अब आपको बस z की वैल्यू पूछी थी, तो आप नोटिस करो ये फाइव मल्टीप्लाई में है, तो जब यहाँ आएगा तो ये वन बाई फाइव हो जाएगा, तो ये माइनस का सेवन, फिफ्टीन, सेवन और सिक्स। तो अगर आप नोटिस करोगे तो ये वन बाई फाइव अंदर मल्टीप्लाई होगा, और माइनस सेवन में अगर वन बाई फाइव मल्टीप्लाई होगा तो it will look like minus seven upon five. उसके बाद अगला दिखाई देगा सेवन अपॉन फाइव और अगला दिखाई देगा fifteen upon five which is three. Okay, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, फिफ्टीन को वन बाय फाइव से मल्टीप्लाई कर रहे हो, which is actually dividing by five, ठीक है। ओके, अब अगर आप देखोगे तो सिक्स को भी किससे डिवाइड कर दो, फाइव से, तो इस प्रकार से अपनी जी की वैल्यू आ जाएगी। बहुत ही आराम आराम से चीज़ों को कवर अप करते चलो, क्योंकि चीज़ें बहुत करनी है तो अच्छे से करनी है, ठीक है। चलिए अब ये क्वेश्चन देखिए, इसमें भी आपको एक्स और वाई की वैल्यू बतानी है, तो लो भाई इसको मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है, बिल्कुल जो दिख रहा है वही करेंगे हम। ये हो गया टू एक्स, टू फाइव ज़ा टेन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, और ये हो गया टू वाई माइनस का सिक्स। फिर प्लस में क्या है भाई, थ्री माइनस का फोर, वन और टू। अच्छा, इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट अगर आपको नहीं आता तो आप जाइए और फटाफट पहली वाली वीडियो देखकर आइए, ठीक है। चलिए अब आ जाइए भाई, टू एक्स प्लस का थ्री, दस प्लस माइनस का चार, तो यानी आपका सिक्स बन जाएगा, फोर्टीन प्लस वन ये आपका फिफ्टीन हो गया, और ये इसको अगर आप ऐड करते हो तो देखो टू वाई माइनस का सिक्स प्लस का टू, इसको सॉल्व करो कितना बन रहा है भाई, ये बन जाएगा टू वाई माइनस का फोर। ओके, चलिए अब यहाँ पर आपकी वैल्यू क्या बनेगी, सात, छः, पंद्रह और चौदह। अब करना क्या है, इनको आपको मैंने सिखाया है कि बाय इक्वालिटी, जैसे एडिशन होता है ना, अगर आपने नहीं भी सीखा तो कोई बात नहीं, इक्वालिटी ऑफ अ मैट्रिक्स क्या कहती है कि दो मैट्रिक्स इक्वल तब होंगी जब उनके ऑर्डर सेम होंगे, साथ ही साथ कि कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट बराबर होंगे। कहने का मतलब है ये वाली वैल्यू इसके बराबर होगी, यानी two x plus three equal to seven, और ये टू वाई माइनस का जो फोर है ये इक्वल टू फोर्टीन के होगा, ठीक है। तो अगर आप देखो तो प्लस का थ्री इधर जाके क्या होगा, minus seven minus three four, और इसे आप डिवाइड कर दो, टू टू जा फोर हो गया, तो एक्स की वैल्यू आ गई टू। अब इधर आ जाओ भाई, टू वाई माइनस का फोर इधर जाके प्लस का हो गया, फोर्टीन और फोर कितना हो गया एटीन, डिवाइड कर दो तो टू नाइन जा क्या हो गया एटीन, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई nine. Simple question, scalar multiplication लगा, एडिशन लगी और इक्वालिटी ऑफ अ मैट्रिक्स लगी। तो भाई इस प्रकार से ये एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, ठीक है। उम्मीद है कि आप इसे करोगे, ठीक है, और मुझे कमेंट्स में आंसर बताओगे। इसमें आपको एलिमिनेशन मेथड लगाकर एक्स और वाई की वैल्यू बतानी पड़ेगी, तो वो मुझे कमेंट्स में बताइए कि क्या इसका आंसर आ रहा है, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं आपको करवाता हूँ, आ जाओ। देखो भाई थ्री से मल्टीप्लाई होगा ये, तो three x, three y, three z और थ्री डब्ल्यू, ठीक है। फिर ये इक्वल का साइन है, ओके, तो इक्वल में तो और बढ़िया है ना, बीच में देखो एडिशन का साइन आ रहा है, तो x plus four, six plus x plus y minus one plus z plus w और टू डब्ल्यू प्लस का थ्री, ठीक है। अब इक्वालिटी ऑफ अ मैट्रिक्स फिर से लगा दो, थ्री एक्स इसके equal, okay, three y six plus x plus y के इक्वल, और three z equal to minus one plus z plus w के, और एक लास्ट वैल्यू और इक्वल है थ्री डब्ल्यू, इसको यहाँ ऊपर लिख लेते हैं, जगह कम है थोड़ी सी, टू डब्ल्यू प्लस थ्री। अब इसमें तो आप डायरेक्ट सॉल्व कर पाओगे, three w minus two w equal to three, तो डब्ल्यू की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री आ गई, सिंपली आंसर आ गया इसका। तो बाकी चीज़ों की तरफ चलते हैं। अब यहाँ से एक्स की वैल्यू फाइंड करो, थ्री एक्स प्लस का एक्स इधर आके माइनस का हो गया, ये टू एक्स हो गया, ये इक्वल टू फोर हो गया, एक्स की वैल्यू फोर बाई टू हो गई, तो वैल्यू आ गई टू, ठीक है। अब इस एक्स की वैल्यू टू को यहाँ इंप्लीमेंट कर दो, Three y six plus two plus y, ठीक है, सिक्स प्लस टू कितना हो गया, एट हो गया, प्लस का वाई इधर आके माइनस, ओके, थ्री वाई में से एक वाई गया, कितना बचा, दो वाई, सिंपल है, यहाँ पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। टू वाई बराबर आ गया एट अपॉइंट टू, तो which is four, okay. X की वैल्यू आ गई, वाई की वैल्यू आ गई, डब्ल्यू की वैल्यू आ गई। अब चलते हैं जेड की वैल्यू की तरफ। तो भाई थ्री जेड है, प्लस का जेड इधर आके माइनस, और ये माइनस का वन प्लस में डब्लू, डब्लू कितना है, थ्री है, तो तीन में से एक को माइनस करो दो बचेगा, तीन जेड में से एक जेड को माइनस करोगे तो टू जेड बचेगा, और टू को टू से डिवाइड करने पर वैल्यू वन आ जाएगी। तो सिंपली सारे आंसर्स आपके सामने हैं, X Y Z and W. तो सबकी वैल्यू हमारे पास आ गई है वन टू थ्री फोर। तो इसको आप चेक कर सकते हो और अच्छे से दोबारा रिपीट कर सकते हो। तो बच्चों जितने भी क्वेश्चन करवाए आई होप आपको सारे क्लियर हुए होंगे। और अगर आप यहाँ तक वीडियो में पहुँच गए और आपको वीडियो को पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को करिए लाइक और चैनल को करिए सब्सक्राइब। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.